ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। दो अकाउंट बनना है। कहता है अब मशीन परचेज एक लाख साठ हजार सोलह छह दो हजार पंद्रह, डेट बड़ा अलग दे रखा है, आप में भी देखो यही है, सोलह छह दो हजार पंद्रह। कितने का खरीदा? द कंपनी टुक डिलीवरी सत्ताईस छह दो हजार पंद्रह, और कंपनी इस मशीनरी को घर पे लेके आता है और उसके ऊपर इनकर्ड कर लेता है, स्पेंड कर देता है वो पच्चीस सौ for transportation. The machine was installed पंद्रह सात दो हजार पंद्रह, स्पेंडिंग और फिर से स्पेंड कर देता है कितने, एंड वेजेस हजार, कंसल्टेंसी सॉरी एक हजार कंसल्टेंसी है, वेजेस भी दो हजार है ना, एक मिनट, पच्चीस सौ एक खर्चा, फिर दो हजार फॉर वेजेस, पच्चीस सौ है ना इंस्टॉलेशन का, पच्चीस ट्रांसपोर्ट मशीन एंड स्पेंडिंग दो हजार वेजेस और हजार रुपए कंसल्टेंसी। इंस्टॉलेशन का कोई चार्ज नहीं है। चलो वेजेस और फिर और क्या है, कंसल्टेंसी। कंसल्टेंसी क्या होता है कि कई बार कुछ ऐसे एसेट्स होते हैं ना जो कि हमें किसी से सलाह लेके खरीदनी चाहिए, राय लेके। कोई बड़ी चीज है कि भाई ये देख लो खरीदे तो अच्छा है या नहीं है, तुमने यूज किया है बताओ कैसे है। तो सामने वाला कुछ ऐसे भी बिजनेसेस होते हैं जो आपको एडवाइस करते हैं कि भाई ये ले लो ये बढ़िया है, तो आप उसको पे करने के लिए तैयार रहते हो, तो वो हो गया। तो दैट इज कितने हो गए, छह हजार, पच्चीस पाँच, पैंतालीस पचपन सौ, एक पैंसठ पाँच सौ। ट्रायल रन पंद्रह ग्यारह दो हजार पंद्रह, स्पेंड पच्चीस सौ, फिर पच्चीस सौ कर दिए भाई, तो मशीनरी हो गया हमारा एक लाख सड़सठ हजार। The machine put to use एक एक सोलह, यानी एक एक सोलह से इस पे depreciation लगना चालू होगा। एक क्वेश्चन किया था हमने, याद होगा, पुट टू यूज वाला। तो जिस दिन से हम एसेट्स को इस्तेमाल करते हैं उस दिन से depreciation लगेगा।
आगे कहता है useful life of the machine was expected five year. ठीक है सर, इसकी लाइफ फाइव ईयर है और एंड एक्सपेक्टेड बारह हजार रुपए का हमारा साल्वेज वैल्यू रहेगा। ठीक है, स्ट्रेट लाइन मेथड लगेगा। So the machinery account provision for depreciation account assuming realise तेरह हजार का होगा end of the five year, और आपको इकतीस दिसंबर बंद हो जाता है। तो हमें कब तक बनाना है, कितने साल के लिए बोला, एक्सपेक्टेड टू बी बारह हजार the firm, so machinery account provision for depreciation account that machine realise तेरह हजार at the end of fifth year, और इसे तेरह हजार रुपए का इस मशीनरी को बेच दिया गया। तो सबसे पहले dep निकालने के लिए फॉर्मूला होता है, याद है आपको सर? टोटल कॉस्ट 167, इसमें से माइनस क्या कर दो sir, scrap divided by life. पहले क्या कह रहा था, लाइफ कितनी है इस मशीनरी की, useful life of expected five year, तो पांच साल हो गए, तो कितने हो जाएंगे, इकतीस हजार रुपए का depreciation लग गया। पांच सालों तक बनाना है और दिसंबर फॉलो होगा तो इकतीस बारह सिक्सटी एट होगा, सिक्सटी एट, ओके, ये दो सौ हो जाएगा ना, सारा चेंज करते हैं। ठीक है। अब सर पहले depreciation एसएलएम है तो सोलह में लगेगा, एक साल हो जाएगा, ये बच गया एक छत्तीस, फिर इकतीस एक, डेट क्या आया एक एक दो हजार सत्रह, इकतीस बारह दो हजार सत्रह, फिर से इकतीस दो सौ, ये आ गया दस छप्पन सौ, फिर आ गया एक एक दो हजार अठारह, तीसरा साल जा रहा है ये, इकतीस बारह दो हजार अठारह, फिर इकतीस दो सौ, तीन साल कंप्लीट, सेवेंटी फोर फोर हंड्रेड, फिर एक एक दो हजार उन्नीस, इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, इकतीस दो सौ, तिरतालीस दो सौ, इसके आगे यहाँ कर रहा हूं मैं तिरतालीस दो सौ, और फिर माइनस होगा इकतीस दो सौ लास्ट, तो बारह हजार बच गए, जिसको आपने बेच दिया तो एक हजार रुपए का क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। पाँच सालों का आपको प्रोविजन फॉर depreciation बनाना है और पाँच सालों का आपका सारा काम करना है। तो इस पेज पे पॉसिबल नहीं है कि पाँच साल का हम बना ले, तो हम इसके लिए क्या करते हैं, नेक्स्ट पेज पे लेके चलते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे सिर्फ अकाउंटिंग कर लेंगे क्योंकि कुछ ज़्यादा कैलकुलेशन है नहीं। चलिए अकाउंट पहले बना लेते हैं हम। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन कैसे करेंगे सर? पहले फर्स्ट डेट आ गया हमारा एक एक सोलह ना, टू बैंक कितने का खरीदा 168, सीधा अमाउंट लिखना है आपने। क्या अब हमने इस मशीनरी पे depreciation यहां लगाएंगे या दूसरे अकाउंट में लगाएंगे? सर दूसरे अकाउंट में लगेगा। कब लगेगा? इकतीस बारह सोलह में। इकतीस बारह सोलह में क्या लगेगा? बाय depreciation इकतीस हजार दो सौ। बस फर्स्ट ईयर कंप्लीट, टोटल कर देते हैं 168, 168, और इधर भी आ जाएगा 1। बस यहाँ पे लिखने का काम ज्यादा हो जाता है थोड़ा। बैलेंस सीडी इकतीस बारह सोलह, एक एक सत्रह, टू बैलेंस बीडी 168। चलो इसको भी बैलेंसिंग फिगर कर लो फिर। इकतीस दो सौ, इकतीस दो सौ और इकतीस दो सौ, टू बैलेंस C D एक बारह सोलह, इसके बाद एक एक सत्रह, to balance B D, to नहीं आएगा, ये आएगा बाय इकतीस दो सौ। ठीक है, यहाँ तक। अब हम आते हैं यहाँ पे दूसरे साल की ओर। तो दूसरे साल भी इधर dep नहीं लगाएंगे, इसी साइड लगाएंगे, एस एल एम है क्योंकि, तो आपको तो पता ही है कितना लगेगा। बाय depreciation इकतीस, चलिए क्लोज करते हैं, sixty two four hundred, sixty two four hundred, to balance C D इकतीस बारह, एक एक सत्रह, सत्रह नहीं अठारह, by balance B D sixty two four hundred. Same इस अकाउंट को क्लोज कर दिया जाए। दो साल डन हो गए देखो। बाय बैलेंस 168, इकतीस बारह, एक एक अठारह, to balance B D one sixty eight, इसको कॉपी कर लेते हैं, फिर से इधर भी 168, फिर इधर भी 168, फिर इधर भी 168, फिर इधर भी 168। चलो बाय बैलेंस सी डी इकतीस बारह और एक एक उन्नीस, टू बैलेंस बी डी। कितने साल हो गए? एक साल, दो साल, तीन साल हो गए, चौथा साल चल रहा है हमारा। फिर से यहाँ पे लग जाएगा इकतीस बाय depreciation, अब कितने हो गए? 93, 93 और यहाँ आ गया टू बैलेंस सी डी। अब डेट आ गया एक इकतीस बारह उन्नीस और अब आ गया एक एक बीस बाय बैलेंस बी डी 93 600। ठीक है, उन्नीस आएगा बीस आएगा? उन्नीस आएगा, ये आएगा उन्नीस।
अब फिर dep हमारा लगना है, तो इकतीस बारह by balance C D one sixty eight. कितने साल हो गए? चार, एक दो तीन चार, पांच साल करना है ना। फिर से one sixty eight, one sixty eight और टू बैलेंस बी डी एक एक बीस, लास्ट ईयर है ये। चलिए एंड में बेचा है बिल्कुल, इकतीस बारह बाय depreciation, इसके बाद इकतीस, टोटल बताइए one twenty four eight hundred, one twenty four eight hundred, to balance C D one twenty four eight hundred, एक बारह उन्नीस, और अब आ गया एक एक बीस बाय बैलेंस बी डी एक चौबीस आठ सौ। अब dep लगेगा इकतीस बारह को, लास्ट ईयर है इकतीस दो सौ, ठीक है सर। कितने आ गए? एक छप्पन, और इधर भी क्या आ गया? एक छप्पन। क्योंकि ये बिक गया है मशीनरी इस साल बीस में, तो अब हम यहाँ बैलेंस सीडी नहीं लिखेंगे। जो मशीनरी बिका है उसका टोटल dep बाहर निकालना है, तो टोटल dep उसका बन रहा है वन फिफ्टी सिक्स का। आप काउंट करोगे ना सारा तो वन फिफ्टी सिक्स ही बनेगा वो। तो इस depreciation को हम इधर कर देते हैं और वर्ड क्या नाम यूज करेंगे, मशीनरी। वन फिफ्टी सिक्स किस डेट पे? इकतीस बारह बीस को, और ये इधर आ जाएगा बाय पीएफडी वन फिफ्टी सिक्स। बेचा कितने का? बाय बैंक से तेरह हजार। तो आप देखेंगे यहाँ पे वन सिक्सटी एट आना चाहिए, आ रहा है? चेक करो, मुझे तो नहीं लग रहा आ रहा है। depreciation गलत तो नहीं लगा है? हाँ प्रॉफिट भी तो है, टू प्रॉफिट, प्रॉफिट भी इधर आ जाएगा एक हजार वन सिक्सटी, कहानी खत्म। ये हमारा पूरा क्वेश्चन था इकतीस बारह और इकतीस बारह। क्योंकि इस सवाल में एक ही मशीनरी था तो मैंने एक ही, अभी तक जितना भी हमने किया है हमने बहुत ज्यादा ऐसा एक्सप्लोर नहीं कर लिया इस क्वेश्चन में, हमने सिर्फ और सिर्फ पोस्टिंग करने की एक हैबिट डाला है कि भाई ये अमाउंट इधर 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 कैसे जाए, बस, ठीक है ना। उसके बाद दो मशीनरी आ जाए, तीन मशीनरी आ जाए, कुछ भी आ जाए, वो इजीली हो जाएगा। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट, यहां तक कोई डाउट है आपको बताइए।
क्लियर है? ठीक है, तो इसका वर्किंग नोट पीछे था और ये आगे हो गया। सर क्वेश्चन नंबर बारह भी एग्जैक्टली सेम है, बस फर्क क्या आया कि यहाँ पे मशीनरी को बेचा गया है और कुछ मशीनरी हमारे पास बच भी जाएगा। तो ये वाला क्वेश्चन रखेंगे हम होमवर्क में। पहले आप पुराने वाले को नोट कर लीजिए।